नवरात्रे शुरू हो गए हैं और नवरात्रों में एक अलग सी श्रद्धा, अलग सा मज़ा होता है। तो बहुत से लोग व्रत रखते हैं और उन व्रत रखनों में भी उतना ही मज़ा आता है। हर तरफ चहल पहल हो जाती है। तो अगर हर तरफ चहल पहल है, कुछ नया माहौल है, तो क्यों ना कुछ नया हो भी जाए। तो आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत सिंपल सी साबूदाने की थाली पीठ जो व्रत के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ मैंने दो बड़े आलू लिए हैं उबले हुए, तो इससे पाँच से छः थाली पीठ बन जाएगी। इसको अच्छे से हम मैश कर लेंगे मैशर से या हाथ से। और फिर मैंने डाला एक कटोरी भर के इसमें साबूदाना। तो इस साबूदाने को मैंने अच्छे से पानी से धो लिया था और फिर थोड़ा सा पानी का छींटा देके दो घंटे के लिए साइड पर रख दिया। फिर दो घंटे बाद मैंने ये रेसिपी शुरू की। अब यहाँ पे मैंने वन थर्ड कप मूंगफली ली है, जिसको मैं बहुत अच्छे से बारीक कूट लूँगी। अगर आपको मूंगफली का करंच पसंद है तो आप हल्का हल्का मोटा भी रख सकते हैं। तो बस इस मिक्सचर में डालिए मूंगफली और फिर बस थोड़ा बहुत ही जाता है इसमें, तो मैंने डाला है हरी मिर्च और हरा धनिया। आप चाहें तो बारीक अदरक भी डाल सकते हैं। और मसाले के नाम पे सिर्फ नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा। अगर आप इसमें से कोई मसाला नहीं यूज़ करते तो आप मत डालें। खटाई के लिए मैंने नींबू निचोड़ा है, आप आमचूर भी डाल सकते हैं। उसको बढ़िया से आप मिक्स कर लें और आटा गूंद लें, जैसे नॉर्मल स्टिकी आटा हो जाए जिसका पेड़ा बन जाए। अगर आपका मिक्सचर अच्छे से बंद ना रहा हो तो आप इसमें एक चम्मच जो व्रत का आटा होता है राजगिरे का, वो भी डाल सकते हैं। तो बस इसका पेड़ा कर लें, छोटी छोटी लोइयाँ, और फिर बेकिंग शीट या फिर जो पॉलीथीन शीट होती है वो लें, उस पर ऑयल लगाएँ और हाथ की मदद से अच्छे से फैला लें। बहुत आसानी से ये फैल जाता है। आपको इसको ज़्यादा पतला नहीं करना, बस ऐसे नॉर्मल साइज़ रखें और फिर उंगली की मदद से एक या दो तीन ऐसे छेद कर लेंगे हम। इन छेद की वजह से हम ऑयल जब डालेंगे इसके अंदर तो अच्छे से नीचे की तरफ फैल जाएगा। तो बस मैंने तवा लिया है, नॉन स्टिक लिया है, उसमें मैंने हल्का सा ऑयल लगाया, मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको रखा था, ऊपर मैंने ये डाला है और फिर मैंने थोड़ा सा ऑयल साइड में और सेंटर में डाल दिया। ऑयल डालने के बाद आप हीट एक बार बढ़ा दें और फिर दो तीन मिनट बाद इसको आप पलट दें। पलटना बहुत आराम से है और दो तीन मिनट बाद ही पलटें ताकि ये अच्छे से एक साइड से पक जाए, नहीं तो ये टूट जाएगा। तो बड़ी आराम से इसको पलटें। अगर ऐसा ना पलटा जाए तो आप प्लेट की मदद से भी इसको पलट सकते हैं। तो बस दोनों साइड से हल्का हल्का आपने सेक लेना, क्योंकि सब कुछ पका हुआ है और साबूदाने को भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो बस इसको सर्व करें आप दही के साथ, सब्जी के साथ या फिर चटनी के साथ भी अच्छा लगता है। इसमें बहुत कम ऑयल यूज़ हुआ तो एक तरह से बहुत हेल्दी रेसिपी है। तो आप भी इसको ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपके यहाँ व्रत में क्या-क्या बनता है।